नमस्कार, eedina में आपका स्वागत है। चुनाव खत्म हो गए हैं, सरकार भी बन गई है। चुनावों के निर्णय को लोग अभी तक समझने की कोशिश कर रहे हैं। इनमें से कुछ ऐसे राज्य हैं जिनके रिजल्ट चौंकाने वाले थे, जैसे कि Uttar Pradesh, महाराष्ट्र और कर्नाटका। हमारे साथ हैं Ajay Prakash, जो janjwar, जो कि एक जन पक्षधर मीडिया है, उसके संपादक हैं। janjwar उन चंद मीडिया पोर्टल्स में से हैं जो जन सरोकार की बात करते हैं। Ajay Prakash ने लोकसभा चुनाव से पहले पूरे उत्तर भारत में घूम घूम कर रिपोर्टिंग की और जनता की नब्ज जांचने का काम किया। eedina में आपका स्वागत है अजय। अ, तो यूपी में इस तरह के जो चमत्कारिक रिजल्ट आए हैं, इसको आप कैसे हमारे दर्शकों को समझाएंगे?
शुक्रिया आपका और eedina का कि इस बात पर बहस रखी, बातचीत रखी। देखिए, Uttar Pradesh का जो रिजल्ट है, इसकी उम्मीद जो पार्टियां लड़ रही थी उन्हें भी बहुत ज़्यादा नहीं था और यह आश्चर्यजनक भी है। हालांकि बहुत सारे विश्लेषक यह बात कह रहे थे कि इस बार Uttar Pradesh में भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल होगी और उसी के तरह से ये परिणाम आया। लेकिन अगर हम कुछ अलग-अलग लक्षण देखें कि इनकी किन वजहों से हार हुई, उसमें कुछ चीज़ें पॉइंट वाइज दिखाई देती हैं। पहले सबसे बड़ा सवाल Uttar Pradesh में रोजगार का है। दूसरा सवाल सरकारी गुंडागर्दी कहिए, पुलिसी अत्याचार कहिए या बुलडोजर संस्कृति कहिए, उसका एक विरोध है। तीसरा सवाल जो चुनाव में बना वह संविधान को लेकर बना। Uttar Pradesh में सबसे जो प्रमुखता से सवाल बन पाया वह आरक्षण और संविधान का था। ये सारे सवाल मिलकर सब कुछ भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जाते थे। एक एक करके अगर देखा जाए तो संविधान खत्म करने की बात उनके लल्लू सिंह जो कि सांसद हैं रहे अयोध्या से, उन्होंने भी बोला, आपके कर्नाटक के भी सांसदों ने भी बोला। तो इस मामले में एक चीज़ बहुत साफ हो गई देश की जनता के सामने कि 1947 के बाद से जो पवित्र ग्रंथ कहें या जो नियम कानून की किताब कहें, जो हमारे लिए सबसे बड़ा अधिकार का रास्ता है, वह रास्ता हमसे BJP 75 साल के अमृत महोत्सव मनाने के गफलत में हमसे छीनने जा रही है। यह संदेश पूरे देश में देने में सबसे ज़्यादा अगर कोई राज्य सफल हुआ तो वह Uttar Pradesh था और उसमें जाहिर तौर पर इंडिया गठबंधन का बड़ा रोल था। राहुल गांधी की जो यात्रा हुई वो भी Uttar Pradesh में रही। उसके अलावा अखिलेश यादव के अपने प्रयास थे, उनकी भी पार्टी लगातार संघर्षों में थी। और अगर हम पॉजिटिवली बात करें तो इंडिया गठबंधन में अखिलेश यादव ने जो पीडीए का नारा दिया, पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, यह नारा भी महत्वपूर्ण तब बन गया जब मायावती ने बीच चुनाव में अपने भतीजे को रोल बैक कर लिया और यह कहते हुए कि उनमें अभी जो है गंभीरता नहीं है, मैच्योरिटी नहीं है, राजनीतिक रूप से वह सक्षम नहीं है। उसके बाद दलितों को और दलितों के अलावा मुस्लिमों का एक जो सेक्शन बसपा को वोट देता है, खासकर पश्चिमी Uttar Pradesh में, वो सेक्शन को क्लियर कट मायावती ने ही मैसेज दे दिया कि हम BJP की बी टीम है।
बीएसपी के साथ जाता था।
तो उसमें भी अभी इंडिया गठबंधन की जो Uttar Pradesh की जीत है उसमें एक बड़ा रोल है। और यह जो नायकत्व है उसके बुनियाद में दलित वोट, पिछड़ा वोट और सवर्ण वोट सभी का एक ऐसा वोट है जो ऐतराज का वोट है, जिसे लग रहा है कि देश को मोदी बेच रहे हैं, जिसे लग रहा है कि संविधान खत्म किया जा रहा है, और इसमें सभी शामिल हैं। पेपर लीक होता है तो सिर्फ दलित के बच्चे नहीं जाते। एक तरफ Yogi Adityanath जो भाषणों में कहते हैं कि साहब हमने गुंडों को भगा दिया, चोरों को भगा दिया, मवालियों को भगा दिया, एक तरफ तो ये बड़े लंबे दावे हैं, चलो इस पर भरोसा किया समाज ने, लेकिन दूसरी तरफ ये क्यों है? पेपर लीक जैसी चीज तुमसे नहीं रुकती है, तुम भर्ती करते हो लेखपाल की और फर्जी दिखाते हो, तुम्हारे यहां दावेदारियां जो होती हैं वो अलग होती हैं। तो इन सारे चीजें एक साथ मिलकर कहें समुच्चय में, समुच्चय में विरोध का स्वर मजबूत हुआ।
मैं वापस आपके ये इस पे आऊँगी जो आपने बेरोजगारी और बुलडोज़र और संविधान की जो बात की, यूपी में जो ऐसे हालात हैं ये अभी नहीं बने हैं, जो 10 साल से इनका राज रहा है, और यही चीज़ें ये गर्व से बोलते थे कि बुलडोज़र राज है, हमने मुसलमानों को ठिकाने लगा दिया है, उनको उनकी जगह दिखा दी है, शमशान, ये इस तरह की बातें होती थी और वो सोचते थे कि हम ये अपने वोट बैंक को टारगेट कर रहे हैं। तो ये जो चीज़ें हैं, और पिछली बार जब Uttar Pradesh में चुनाव हुए थे, असेंबली election Uttar Pradesh के, तब भी लोगों को ऐसा लग रहा था कि कोविड का असर पड़ेगा और डीमोनेटाइजेशन का असर पड़ेगा, लेकिन विधानसभा चुनाव जब Uttar Pradesh के हुए थे तब यही बातें थीं। तो ये सारी चीज़ें आपको क्या लगता है उस वक्त नहीं काम की, इस वक्त क्यों वही चीज़ें काम की? क्या वो एक पीक पे पहुंच गई थी इसलिए इस बार काम की?
ये महत्वपूर्ण सवाल है। देखिए, एक तो विधानसभा का चुनाव और लोकसभा का चुनाव, दोनों में बहुत फर्क रहता है। वह राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में है, ये राज्य के परिप्रेक्ष्य में है। जनता वहां बंट भी जाती है। जैसे जो कुछ पिछड़ी जातियां जो कि लोकसभा में इंडिया गठबंधन के साथ खड़ी हैं, वह हो सकता है कि राज्य के चुनाव में योगी के साथ दिखाई दे, ठीक ना। वो कंटिन्यूएशन बनाए रखना, जैसे इस बार मायावती की कमजोरी से एक बड़ा वोट बैंक इधर आया है, वो पाँच छः परसेंट, जो 2019 में एक उनचास पचास फीसदी वोट मिला था Uttar Pradesh से लोकसभा में, इस बार इकतालीस बयालीस परसेंट पर है। तो ये जो छः सात परसेंट वेरी करता है, इसको जिताऊ वोट कहते हैं। और यह जिताऊ वोट किसी न किसी सामूहिक ऐतराज से आता है, भय से आता है, बदलाव की चाहत से आता है, वो यहाँ दिखाई दे रहा है। जैसे संविधान खत्म होगा, इसको लेकर जागरूकता फैलाने का काम वहां सिविल सोसाइटी ने किया। वहां समाज के अलग-अलग धड़ों ने, प्रोग्रेसिव लोग, कम्युनिस्ट लोग, कांग्रेसी लोग, लोहियावादी लोग, समाजवादी लोग, किसान आंदोलनों से जुड़े हुए लोग, एसकेएम से जुड़े हुए लोग, बाकायदा जिम्मेदारी के साथ अपने इलाकों में, अपने लोगों में, अपने छात्रों के बीच, इन सब जगहों पर जाकर, यहाँ ट्रेड यूनियन से जुड़े हुए लोग अलग-अलग तरीके से समाज में एक जागरूकता, एक स्वर में दिया। और स्वर संविधान को लेकर था, स्वर अधिकार को लेकर था, और यह मैसेज गया। और जो कि मोदी के ही लोगों ने इसको पुष्ट किया, इनके पांच सांसदों ने बाकायदा क्लियर कट सार्वजनिक मंचों से भाषण के दौरान कहा कि हम 400 और अगर आएंगे तो हम संविधान बदल देंगे। दूसरा, इनके कार्यकर्ता जो एक्सट्रीमिस्ट, भाई इनके तरह तरह के मुखौटे हैं, जैसा कि अटल बिहारी वाजपेयी के समय से चला आ रहा है, तो जो हजार मुखौटे हैं उसमें से कुछ सौ मुखौटे संविधान खत्म करने की बात करने लगे। ये बात इतनी पॉपुलर हो गई और वह दिखाई भी दे रही थी। संविधान ऐसा नहीं था कि ये शब्द था, संविधान खत्म हो रहा है, इसकी गवाहियां Uttar Pradesh दे रहा था। जज नहीं, कलेक्टर नहीं, सीधे एसएसपी है और योगी जी है। एसएसपी आदेश देता है, डीआईजी आदेश देता है और बेचारा वो जज बैठा हुआ मुंह ताक रहा है। आखिर विधायिका कार्यपालिका का कोई रोल तो है ना, उस रोल को जो खत्म करने की प्रक्रिया में योगी जी दिखाई देते हैं, वहां से लोगों को यह भरोसा हो जाता है अंदर से कि हाँ, यह संविधान बदलने जा रहे हैं।
तो यही जो डर है जो आप बात कर रहे हैं, ये विधानसभा इलेक्शन में भी दिखाई देना चाहिए, जो अब 2027 में होगा।
हाँ, यह कंटिन्यूएशन बिल्कुल होगा और ऐसा लगता है, लेकिन उसकी कुछ शर्तें होंगी। जैसे इस चुनाव की जिस तरह की शर्तें थी, बिल्कुल, तो इसको अगर इसी सजगता के साथ, जैसे सबसे बड़ा जिम्मेदारी तो अखिलेश यादव पर है।
अभी तीन साल हैं उसमें।
अखिलेश यादव जिस बिरादरी से आते हैं और मायावती के बिरादरी का जो वोट बैंक है, ये बिरादरी एक तरह का लॉजिकल अलायंस नहीं है, एक तरह का मतलब वह सामा मतलब स्वाभाविक अलायंस नहीं है।
पिछले इलेक्शन में भी अलायंस किया था लेकिन वो वर्कआउट नहीं हुआ है।
हाँ, नहीं नहीं हो पाया। तो स्वाभाविक अलायंस जो दलित समाज है और जो पिछड़े समाज में यादव समाज है, उसकी टकराहट और उसकी राजनीतिक आ, मतलब थोड़ा आक्रांता बनने की जो कोशिश रहती है, उसको पीडीए के जरिए अखिलेश यादव ने बहुत ढंग से कंट्रोल किया, कोशिश किया। अगर यह कोशिश 2027 तक कंटिन्यू रहती है, जैसी कि उम्मीद दिखाई दे रही है, इसी तरह जैसे ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ पीडीए में आप अल्पसंख्यक बोल देंगे, माइनॉरिटी बोल देंगे, इसलिए माइनॉरिटी का वोट आपको हमेशा मिलेगा, बल्कि माइनॉरिटी पर जो अत्याचार हो रहे हैं, जो दिक्कतें परेशानियां हो रही हैं, उनमें जब आप खड़े होंगे और दिखाई देंगे। दूसरा कि मुस्लिम कम्युनिटी जो Uttar Pradesh की आबादी का 20 से 22 फीसदी है, उसका प्रतिनिधित्व का भी एक बड़ा सवाल है। इस बार संविधान के खतरे की वजह से उसने वोट दे दिया है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि हर बार संविधान के खतरे के नाम पर वोट देता रहेगा और आप उसका जो है वो रिप्रेजेंटेशन, उसके नेताओं की उपस्थिति जीरो करते चले जाएंगे। तो यह एक तीसरी बड़ी चुनौती। इसके साथ साथ Congress का भी मजबूत होना इतना जरूरी है Uttar Pradesh. जैसे इस बार जो वोट मिले हैं, जिसको आप कह रही हैं कि विधानसभा में क्यों नहीं दिखे, वो जो जिताऊ वोट हैं, उस जिताऊ वोट को दिलवाने में Congress का बड़ा योगदान है। यह बहुत साफ था अखिलेश यादव के सामने कि अगर Congress से Uttar Pradesh में एकता नहीं करते हैं तो मुस्लिम वोटों का एक हिस्सा Congress को वोट देगा, भले वह जीते या हारे। और दूसरी बात कि दलित नहीं आते साथ, Congress की वजह से दलित समाज साथ आया है, क्योंकि एक नेचुरल अलायंस, अगर Congress के इतिहास में हम जाएंगे और Congress की राजनीतिक ताकत समझेंगे तो दलित, ब्राह्मण और मुस्लिम, ये तीन एक एकता ऐसा जंक्शन था जिसकी बदौलत Congress 60 साल देश पर बनी रही।
आपने अभी जो बताई बातें, उनसे ये समझ में हमें आ रहा है कि Uttar Pradesh में सिचुएशन कैसी थी, कैसा वोटर्स ने उनको समझा और वो समझ के वोट किया। लेकिन यहाँ पे एक हम पहलू देखेंगे कि बहुत से जो चुनावी विश्लेषक हैं और बुद्धिजीवी हैं, वो ये पकड़ पाने में वो भी थोड़े हद तक फेल हुए, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं, हम रेट्रोस्पेक्ट में बात कर रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें वर्क हुई होंगी, लेकिन उस वक्त क्यों लोग ये बात पकड़ नहीं पाए। अयोध्या में सबको लग रहा था कि राम मंदिर का अब उद्घाटन हो गया है तो ये वहाँ से जीत जाएंगे और पूरी एक लहर बनेगी, नॉर्थ इंडिया पूरा वेव में बह जाएगा। Uttar Pradesh को तो ऐसा टेकन फॉर ग्रांटेड लेके रखते थे सब लोग कि वहाँ तो BJP का ही रहेगा। अमेठी में स्मृति ईरानी हार गई, अयोध्या में BJP का कैंडिडेट हार गया और इवन वाराणसी में भी मोदी जी डेढ़ लाख वोटों से ही जीत पाए हैं। तो ये बहुत ही जो क्रूशियल सीट्स हैं Uttar Pradesh के लिए, तो इन पे ऐसी जो हार हुई, आपको ऐसा क्यों, आपको क्या लगता है कि क्यों उस वक्त चुनावी विश्लेषक और बुद्धिजीवी लोग ये जनता की नब्ज पकड़ पाने में सक्षम नहीं हुए उस वक्त?
बुद्धिजीवी जो तबका होता है आमतौर पर भयाक्रांत रहता है, और भयाक्रांत होने की वजह से भी यह स्थिति थी। दूसरा कि पीछे के जो परिणाम थे वो हम जैसे पत्रकारों के लिए भी थोड़े मुश्किल थे। जैसे अभी बीता चुनाव मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और हिमाचल का था, तो उन चुनाव में हम देख रहे थे कि लगातार जो लास्ट चुनाव हुए हिमाचल और ये दो राज्य, इन सभी में हिमाचल छोड़ के BJP जीत गई, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि राजस्थान भी हार जाएगी, मध्य प्रदेश भी हार जाएगी, छत्तीसगढ़ तो डंके की चोट पर हार जाएगी। तो ये जो हारी हुई मानसिकता होती है कई बार, सिलसिले में अगर हम देखें अयोध्या को ना, तो वो वाकई इसी रिजल्ट की तरफ था। जैसे आपको याद होगा वहाँ वो बच्चियाँ जो दलित समाज से आई थीं और वो तेल का दिया ले जा रही थी तो पुलिस वालों ने पीट दिया।
वो फोटो भी बहुत वायरल हुआ था।
हाँ, उसके अलावा दलित समाज के लोग जिनकी ज़मीनें ली गई उनको कुछ दिया नहीं गया। बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे लोग ज़मीन अधिग्रहण के खिलाफ आज तक आंदोलन कर रहे हैं। दूसरी बड़ी बात कि 42 नंबर अयोध्या का नंबर होता है, उसकी एंट्री शहर में नहीं थी, और ये सारे सुधार अभी 5-6 दिन पहले योगी जी ने किए हैं हारने के बाद। और सबसे बड़ा जो मैंडेट है वह अयोध्या का इसलिए महत्वपूर्ण है कि अयोध्या जनरल सीट है, सामान्य सीट है और वहां दलित जीता है, अवधेश पासी दलित समाज से। यह बड़ा मैंडेट देकर Uttar Pradesh की जनता ने यह बहुत साफ कर दिया है कि देश जो है घंटा बजाने से नहीं चलेगा और उल्लू बनाने से भी, राजनीतिक उल्लू बनाने से भी नहीं चलेगा, बल्कि लोग कम पढ़े लिखे हैं, गरीब हैं, राजनीतिक रूप से डरते हैं, लेकिन हमारा समाज एक ऐसा समाज है जो दूर से देखता है और निर्णय चुपचाप लेता है, और इसका सबसे बड़ा उदाहरण Uttar Pradesh बना।
ऐसा लग रहा है कि मोदी वेव जो कही जाती थी, मोदी सुनामी, मोदी मैजिक कम हो रहा है, इसीलिए ये जो मोदी के नाम पे लोग जीतते थे, इनका इस बार काम नहीं, सिक्का नहीं चला।
देखिए, ये सब नैरेटिव का मामला है। मोदी मैजिक वर्ड को बकायदा स्थापित किया, जिसको कि गोदी मीडिया कहते हैं, हालांकि मैं नहीं कहता, मैं तो सत्ता की मीडिया मानता हूं। वो मीडिया का 90% फीसदी रेवेन्यू मॉडल सरकार का है, तो उससे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए। वो उसका दिया हुआ नैरेटिव है, कभी कोई मैजिक नहीं होता है, एक नाउम्मीदी होती है विपक्ष से। वो नाउम्मीदी दिखाई दे रही थी। वजह थी विपक्ष बिखरा हुआ था, विपक्ष ग्राउंड पर नहीं था, विपक्ष ऐसी कोई यात्रा नहीं कर रहा था जो राहुल गांधी ने किया। तो ये जो नाउम्मीदी थी वो उनकी ताकत थी। उम्मीद बढ़ते ही वह ताकत कमजोरी में बदल गई। और ये जितने इस तरह के परसेप्शन और नैरेटिव गढ़े जाते हैं, वह सारे परसेप्शन और नैरेटिव जनता बार-बार बदलती है। इनकी इंडिया साइनिंग का जो एक बहुत बड़ा नारा था, हाँ, हारे थे। और उस तरह से, और आज देखिए 400 पार। तो ये सारे नैरेटिव थे और इस नैरेटिव को खत्म करने में जनता ने भूमिका निभाई है। इसलिए सर्व समाज के विरोध का स्वर जो कि लगातार नागरिक समाज दे रहा है, पूरे देश में दे रहा है, उसको पार्टियों को समझना चाहिए। जीते हुए विपक्ष के नेताओं को वापस गुंडा और माफिया नहीं बन जाना चाहिए, उनको नेता बने रहना चाहिए, तभी इस तरह की अतिवादी फांसीवादी राजनीति कमजोर होगी, अन्यथा फिर से यह सुरसा का मुंह है, कब खुल जाए कोई जानता नहीं।
रिजल्ट आने के बाद बार-बार समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने ये बात कही कि जनता चुनाव लड़ रही थी, ये जनता की जीत है। तो मेरा ये आपसे अगला सवाल है कि जनता लड़ रही थी, जनता को समझ आ रहा था, जनता के साथ-साथ जो जन संगठन है Uttar Pradesh के, उन, उन्होंने भी कुछ रोल अदायगी की है इस चुनाव में?
बिल्कुल, नागरिक समाज, जब मोदी के लोग अलग-अलग तरीकों से पत्रकारों को जेल में डालना, लेखकों को परेशान करना, ट्रोल करना, गालियां देना, स्टूडेंट्स को परेशान करना, उनको गुंडागर्दी करना, ये सारा जो एक साथ समुच्चय बना, वो एक चीज़ क्लियर कर चुका था कि यही आखिरी बार है। और जनता ने इसको बिल्कुल इस तरह लिया और यूपी की जनता ने तो मान लिया कि अगला गुजरात बना देंगे इसको, इसलिए ये इस तरह का परिणाम दिखाई दिया। आपको बताएं, मैं लखनऊ में था और लखनऊ में 3-4 राउंड में गया, अलग-अलग, दो लोकसभा, एक मोहनलालगंज, एक लखनऊ। उसमें से मोहनलालगंज में हार गई BJP, जबकि लखनऊ की दोनों सीटों पर कोई उम्मीद नहीं थी। वजह थे बुद्धिजीवियों का कड़ा प्रतिरोध और लगातार नागरिक समाज कहूं, जिसमें हर तरह के लोग आते हैं, उनकी सक्रियता और इन्वॉल्विंग का लेवल ये नहीं था कि सिर्फ Facebook पर कह रहे थे, बल्कि वो पर्चा लेकर, पंपलेट लेकर, चौराहों पर मीटिंग करके, सामूहिक संगठनों का करके ये कर रहे थे। और सबसे अच्छी बात ये थी कि इन पार्टियों को भी इस बार चिंता थी। ये पार्टियां लगातार लखनऊ और दूसरी जगहों पर, जिसको नागरिक समाज कह रहे हैं, उनके साथ बैठकें कर रही थी। इनके नेता ने, नेताओं जैसे बात कर रहे थे, वो अब हीरो की तरह बात नहीं कर रहे थे। इसलिए Uttar Pradesh में नागरिक समाज, चाहे पश्चिमी Uttar Pradesh हो, चाहे पूर्वी Uttar Pradesh हो, मध्य Uttar Pradesh हो या बुंदेलखंड वाला हिस्सा हो, इन चारों ही हिस्सों में नागरिक समाज, खासकर पर्यावरण के सवाल पर तमाम एनजीओ, यहाँ तक कि शिक्षा के सवाल से जुड़े हुए जनसंगठन, छात्रों के संगठन, स्वतंत्र नागरिक, रेलवे के संगठन, ट्रेड यूनियनें, किसानों के आंदोलन, ये कर्नाटक जैसा बहुत सामूहिक रूप से तो अभिव्यक्त नहीं हो रहा था नागरिक संगठन, लेकिन अलग-अलग तबकों में, हाँ, बहुत इंटेंसिव और बहुत ही बारीकी से काम कर रहे थे।
अपने अपने स्तर पे काम कर रहे थे।
और सबसे बड़ा कि एहसास लोगों के पास था, मतलब बोलना था सिर्फ इन नागरिक समाज के लोगों को, लोगों को अनुभव तो अपने पास ही थे। और हमें याद है कि जिन जिन जगहों पर हम लोग रिपोर्टिंग में गए, गरीब परिवारों की महिलाएं चिल्ला के बोलती हैं कि मोदी, मतलब मैं ऐसे नहीं बोल सकता, लेकिन वो बोलती हैं कि मोदी अपने बाप के घर से नहीं देते हैं अनाज। वो अनपढ़ महिलाएं कहती हैं हमारा टैक्स है, हमारे टैक्स से ये अनाज मिलता है। और फिर वो कहती हैं कि हमें इस अनाज की ज़रूरत नहीं है, हमारे बच्चों की तुम नौकरियां खा रहे हो और पाँच किलो अनाज में तुम हमें फुसला रहे हो।
जो लाभार्थी को बहुत पिछले चुनाव में, Uttar Pradesh के चुनाव में बहुत उछाला गया था।
हाँ, चुनाव में सबसे बड़ा, इस बार भी, इस बार भी उसी पर उम्मीद थी, लेकिन पाँच किलो की औकात मैम सिर्फ इतनी होती है कि वह महीने का अगर पाँच आदमी है तो पच्चीस किलो होता है, और पच्चीस किलो अनाज की कीमत बीस रुपए के हिसाब से कुल ले दे के अगर होता है तो पाँच सौ रुपये होता है, और एक दिन की मजदूरी है पाँच सौ। वो कह रहा है तुम हमारा नरेगा खा रहे हो, वो कह रहा है कि तुम हमें संविदा पर डाल रहे हो, तुम कह रहा है कि तुम हमें ठेके पर खटा रहे हो, वो कह रहा है कि तुम हमें रोजगार नहीं दे रहे हो, और आप कहते हैं कि पाँच किलो अनाज है। तो जनता सरकार से सवाल करने लगी इस चुनाव में, यह सबसे कमाल की बात हुई। और दो हज़ार सत्ताईस तक यह कंटिन्यूएशन अगर नागरिक समाज अपने नेताओं को, विपक्ष के नेताओं को, विरोध की आवाज़ों को मानता रहा अपना है, और अगर ये नेता, मैं बार-बार कहता हूं कि वापस हीरो नहीं बने, वापस देवता नहीं बने, फार्चूनर और लैंड रोवर क्या गाड़ी है वो, उससे उतर कर थोड़ा जनता के बीच बने रहे, तो फिर हो सकता है कि दो हज़ार सत्ताईस में इससे बेहतर दिखाए। जी।
जी, आपने जन संगठनों के रोल की बात की और काफ़ी पॉजिटिव रोल उन्होंने अदा किया, तो इस जीत में जनता के साथ जन संगठनों का भी बहुत बड़ा रोल था और उसका फ़ायदा भी विपक्ष को मिला। जी, तो आपको क्या लगता है ये ये जो टेम्पो अभी सेट हुआ है Uttar Pradesh में, और जो आपने विपक्ष, जो समाजवादी पार्टी और Congress की बात की, जो अभी वो एक पॉजिटिव मोड में आ गए हैं, ये 2000 मतलब 2027 तक रहेगा विधानसभा इलेक्शन तक, और क्या ये योगी के लिए खतरे की घंटी बनेगी? स्ट्रॉन्ग विपक्ष अब आ गया है।
ये एक बहुत ही बढ़िया सवाल है और ये एक ज़रूरी बात है। इस पूरे आबो हवा में ये कहीं खो न जाए कि सिर्फ मोदी कमज़ोर हुए हैं। देखिए, दो तरह के विश्लेषण हैं। मोदी की पार्टी के भीतर का विश्लेषण ये है कि योगी जो है Uttar Pradesh में हार योगी की वजह से नहीं है, बल्कि अमित शाह और मोदी के वजह से है, इंटरफेरेंस की वजह से है, टिकट बंटवारा सीधे टॉप अप किया गया है।
ऊपर से हुआ।
लेकिन यह तो पार्टी के भीतर का सवाल है। जो सत्ता पक्ष की मीडिया है यही जलेबी बना रही है और जनता को यही उलझा रही है। लेकिन जो जनपक्षधर मीडिया है उसको बहुत क्लियर कट है कि यह योगी के लिए भी खतरे की घंटी है, क्योंकि उनके जो काम हैं और उनके जो तरीके हैं, मतलब योगी के जो दावे हैं, वो नए मोदी बनते जा रहे हैं। जैसे मैंने शुरुआती बात में ही कहा कि यो, मोदी योगी कहते हैं गुंडे भाग गए, मवाली भाग गए, और यहाँ रोज हत्याएँ हो रही हैं, रोज अपहरण हो रहे हैं, गुंडागर्दी हो रही है, दलितों पर लिंचिंग है, महिलाओं की वही हाल है, जातीय वैमनस्यता की यही स्थिति है, अल्पसंख्यकों की तो पूछिए ही मत।
महिलाओं पे अत्याचार।
तो इस तरह की स्थितियों से जो बुलडोजर बाबा की छवि है उससे एक नागरिक समाज और सजग समाज लगातार अपने को किनारे कर रहा है। तो इस मामले में 2027 सबसे बड़ी चुनौती है Yogi Adityanath के लिए। पार्टी के भीतर इनके विरोधी हैं, अमित शाह की लॉबी इनकी विरोधी है, वो सब विमर्श हैं, लेकिन जनता के लिए जो जनविरोधी काम इस सरकार ने पिछले सात सालों में किए हैं, वह काम अपने आप में योगी के लिए खतरे की घंटी है। जिस सरकार में रोजगार का अभाव है, जिस सरकार में सर्वाधिक पलायन हो, जिस सरकार में लोग मजदूर बनने को तैयार हों, वो सरकार का अगर मुखिया यह कहता है कि यहाँ काबिल लोगों को नौकरी मिलती है, यानी बाकी जो बेरोजगार हैं वो नाकाबिल है। अरे तुम्हारे स्कूल में पढ़ाई न हो, तुम ढंग से कॉलेज न चलाओ, तुम प्राइवेट यूनिवर्सिटी का खाता खोल दो और तुम्हारे यहाँ पढ़ने के बाद रोजगार न मिले।
योगी ने जिन गाँवों को, योगी सॉरी मोदी जी ने जिन गाँवों को गोद लिया था उनकी भी हालत।
हाँ, गोद लिया, उनका इतिहास भूगोल देख लीजिए, उसको तो भूल ही गए हैं। स्मार्ट सिटी का तो नाम ही नहीं लिया इस बार। वो गुनाह तो अभी बाकी ही हैं। विपक्ष ने अगर ढंग से गिना दिया होता इन गुनाहों को तो शायद वह दोबारा जितना दिखाई दे रहे हैं उतना भी नहीं लौट के आते। भाई Uttar Pradesh के 80 जिलों में, 75 जिलों की 80 लोकसभा की दो दो गाँव भी अगर देख लें आप, इन गांवों की हालत पर कभी जिक्र नहीं किया। Uttar Pradesh के वो शहर जो जाम में हैं, जो प्रदूषण में हैं, जो गंदगी में हैं, जो अवैध निवास निर्माणों में बसे पड़े हैं, वो सब स्मार्ट सिटी हैं Uttar Pradesh की। तो इस तरह की लफाजियों से लोग कितने दिन तक आखिर टिके रहेंगे? इसलिए 2027 खतरे की घंटी है। लेकिन मैम जैसा कि होता है, कोई भी दीवार अपने आप नहीं गिरती है, हर दीवार को धक्का देना पड़ता है। वो धक्का है नागरिक समाज का, वो धक्का है सजग समाज का, वो धक्का है छात्रों, नौजवानों, ट्रेड यूनियनों, किसान आंदोलनों से जुड़े लोग की एकता का। और वो सारी शर्त ये है कि ये सभी लोग अभी विपक्ष की पार्टियों को जैसा समझ रहे हैं कि ये सच में मुद्दा उठा रही हैं, जिन बातों को राहुल गांधी नारों में बोल रहे हैं, भाषणों में बोल रहे हैं, उनके जो राज्य हैं उनमें वो लागू हों, तब जाकर इस देश की तस्वीर बदलेगी, तरीका बदलेगा। और फिर देखिए कि किस तरह से जो हम कहते हैं कि एक लोकतांत्रिक देश हम हैं, ईडी सीबीआई किसी का तोता नहीं है, वह एजेंसियां फिर से जाग उठेंगी और फिर से एक बार हमें महसूस होगा कि हम वाकई एक ऐसे देश में हैं जो नागरिकों का देश है, नेताओं का नहीं, माफियाओं का।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अजय जी आपका। और जिस तरह से Uttar Pradesh ने एक बहुत अच्छा संदेश दिया है लोकसभा चुनाव के रिजल्ट्स को लेके, एक सक्षम विपक्ष को खड़ा किया है, संविधान को बचाया है, आशा है कि आने वाले दिनों में यही विपक्ष और यही जनता ऐसे ही जागरूक रहेगी और इसी तरह से देश को बचाने का काम करती रहेगी। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। eedina को Like, Share, फॉलो कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
ಮತ್ತಷ್ಟು ವಿಶೇಷ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ನೋಡಲು ಮತ್ತು ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಯಲು
eedina dot com YouTube channel subscribe ಮಾಡಿ.
ಮತ್ತು ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ.